नमस्कार आप देख रहे हैं कि तान इश्टे वी प्रसुत है समाचार कैस साल से परसानी है यह धर बिजली नहीं है पानी रोड पे बह रहा है यह नगर परिषद में है नगर परस्थीज़त में अतना पीछे रहेंगे तो गड़बर न रहेगा गडवा से दिपक कुमार की रिपोर्ट पर संकलन के दोरान वहां के इस थाय निवास्वें से विवस्था के ले कर जब बात की गई तो उन्होंने बताये कि नगर परिशद में हम लोग तो निवास करते हैं नगर परिशद के दवरान लागू, टेक्स शुल्ख भी हम लोग चमा करते हैं किन्तों यहां कोई सुविधा नहीं मिली, आज तक ना तो यहां नाली बनी और ना ही बिश्ली सुविधा के लिए पोल खंबे लगाए गए, तो वहीं सफाई कर्मी भी अब तक किस वाड में नहीं आते हैं, हम लगों को नगर परिशद में रहकर भी एक ग्रामिंट शेत्र क चीवन यापन करना पड़ता है, बांस के खंबे से बिश्ली विवस्ता अपने घरों तक लाकर घर में लाइट चलाई जाती है, उसी दुरान कई बाद बिश्ली तार गिर जाने से घटना भी खट गई, वहीं नाली का पानी कच्चे रोड में ही बहाव होता है, जिसे यहा वार तलाब कर आपके वार्ड पाश्चत नेतिश्त देत गया जाएगा और आपके वार्ड में सभी सुविधाय मिल जाएंगी, किन्तु आज सक हम लोगों को ऐसी कोई सुविधान नहीं मिल पाई इधर से बच्चा जा रहा है, इसकोल, गाए, भें से ही सब है, बकरी है, सब लाइन में सट के मर जा रहा है, इधर बढ़ियां सुविधा होना चाहिए, पानी रोड पे बहारा है, और पानी कलिव इजनाली बहाने लिए जगडा भी हो रहा है उसमें, और बिजली नहीं है क्या सुविधा चाहिए अगरा नहीं है लाइन का सुविधा चाहिए, नगर परिश्द में है, बखे बढ़ न रहेगा 400 मीटर दूर से हम लोग 500 मीटर दूर से लाते हैं लाईं तार खिचा गवराता है कभी गाय बहल भाईस उसमें लड़ जाता है तूट जाता है कुण लोग कभी डर है कितना वाड में है यह वाड नमबर तीन है चार है सीबी एसी पर आधारित इंगलिश मीडियम स्कूल अक्सवोर्ट पब्लिक स्कूल प्री नर्सरी टू क्लास सिक्स तक नमांकन प्रारंब है जल्द करें स्थान सिमित है दूर दराज की चात्रों के लिए यातायात वाहन की विवस्ता उपलप्त है हमारा पता है अक्सवोर्ट पब्लिक स्कूल नरायनपूर टंडवा कडवा विशेश जानकारी के लिए दिये गए नमबरों पर संपर्क करें